दोस्तों, स्वागत है आपका द एग्ज़ाम पोर्टल में। कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी? एक दो दिन से ही काफ़ी मैसेज आ रहे थे कि अब दरोगा मेंस 29 नवंबर को होना है, बहुत डर लग रहा है। तो मैंने सोचा था कि इसके रिगार्डिंग कल ही वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आ, कल रात में मेरी ड्यूटी थी नाइट शिफ्ट, तो उसकी वजह से आके मैं सो गया था। तो अभी मेरी <clears throat> इवनिंग ड्यूटी है, तो जाने से पहले सोचा कि आप लोगों को से कुछ दो चार बातें हो जाएं। <clears throat> देखिए भाई साहब, आप या जो लोग भी हो, डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बात देखो, जो लोग डर रहे हैं इसका मतलब उनकी तैयारी अच्छी है। वो कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो उनको लगता है कि हमारे पास कम समय है। यही मेंटालिटी आपको डराता है कि यार ये भी छूट गया, ये भी छूट गया, क्योंकि आप जो पढ़ते हो काफ़ी कुछ पढ़ लेते हो और उसमें से रिवीजन करते हो, step wise step wise revision करने लगते हो। तो जैसे जैसे टाइम कम होता है ना, आपको लगता है कि अरे यार एक बार और रिवीजन हो जाना चाहिए था, एक बार और रिवीजन हो जाना चाहिए था। लेकिन देखिए, डर होना बिल्कुल लाजमी है, लेकिन डरना है नहीं, ठीक है, डरिए, लेकिन एग्जाम सेंटर पे जाके आप डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो अपने मन को शांत रखिए। देखिए, मुझे अभी भी याद है कि शायद 15 जुलाई को उस समय बीपीएससी का एग्ज़ाम था और 22 जुलाई को इसका एग्ज़ाम होने वाला था, 22 ही जुलाई को था, दोनों एक सप्ताह के अंतराल पे थे। तो सात दिन में मैंने काफ़ी कुछ पढ़ा था, काफ़ी कुछ मतलब बहुत कुछ। अभी भी 25 तारीख है और सब लोग जो लोग एग्ज़ाम देने वाले हैं बाहर, जो दिल्ली वगैरह में थे या पटना वाले थे, वो मतलब अपना जगह बना चुके हैं। अभी भी आपके पास टाइम है, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, लास्ट टाइम में इन चीज़ों को रिवीजन कीजिए ना कि जिससे आपको लगे कि एग्ज़ाम में जैसे प्रश्न फंस सकते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा फोकस अभी हिस्ट्री पे कीजिए और साइंस पे कीजिए। मैथ रीजनिंग टाइम मिले तो आप बनाइए, एकदम चिल रहना है। और देखिए क्या है कि अब मतलब बेसिकली मैं कुछ कह नहीं पा रहा हूँ अभी, लास्ट टाइम में एक दिन 28 तारीख को इस विषय पे भी बात होगी, एकदम चिल रहना है, क्योंकि अब आप उस मोड़ पे आ गए हैं जहाँ से आपके लिए मतलब ये हार जीत का प्रश्न शुरू होता है। लेकिन डरिएगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। डर वो लोग रहे हैं जो कि एग्ज़ाम की जिनकी तैयारी अच्छी है। और एक चीज़ खास करके मैं वार्न करना चाहता हूँ सब लोगों को कि देखिए, एग्ज़ाम में इतना डिले हुआ है, इतना काफ़ी डिले हो गया है, तो कट ऑफ बढ़ने के चांसेस ज़रूर हैं, लेकिन एग्ज़ाम में कोई भी एग्ज़ाम कभी भी उठा के देख ले, देख सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम का कि कट ऑफ का जो ये होता है फ़र्क होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता, दो नंबर चार नंबर मैक्सिमम, ठीक है। तो <clears throat> आपको <coughs> उसके बारे में सोचना नहीं है। और एक र्यूमर जो हमें मार्केट में बहुत सुनने को मिल रहा है, जिसके बारे में आप सभी भी अवेयर हैं, उस चीज़ से भी काफ़ी लोग प्रभावित होते दिखाई दे रहे हैं और कुछ लोग मैसेज भी कर रहे हैं। यार एक जो अगर इस चीज़ को सोचिएगा, दस मिनट सोचिएगा तो आपका दो घंटा बर्बाद होगा। ये अगर यदि आपको सोचना ही है तो एग्जाम के बाद सोचिएगा, क्योंकि यदि आप अभी सोचते हैं तो यदि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, कुछ कर नहीं पाओगे, और कुछ भी ऐसा नहीं होता यार।
हमारे साथ ऐसे ऐसे लोग हैं मतलब जिनको देख के आप लिटरली कह सकते हो कि अच्छा मतलब कितने ग्राउंडेड पीपल हैं। तो इन सब चीज़ों से आप अपना कोई वास्ता मत रखिए। एग्ज़ाम टू द पॉइंट ये बात है कि एग्ज़ाम पे फोकस कीजिए। 26 तारीख, 27 तारीख, 28 तारीख, तीन दिन में तीन सब्जेक्ट पढ़िए, हिस्ट्री पढ़िए, साइंस पढ़िए, मैथ रीजनिंग यदि आपको आता है तो एक दिन टाइम दीजिए आप ज्योग्राफी एंड पॉलिटी के लिए। देखिए चार तीन दिन में इतना कुछ कर सकते हैं। अभी चिल होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, अभी भी दम लगा के पढ़ना है एक दो दिन। जब आप सेंटर पे जाइएगा तो हाँ, सेंटर पे बुक पलटा पलटी नहीं करना है। एग्जाम से 10-15 मिनट पहले, 20 मिनट पहले एकदम अपने आप को रिलैक्स रखना है, दिमाग शांत रखना है। और आपके जो भी मतलब गॉड हैं या जो भी जिनके आप उपासना करते हैं उनको, उनका थोड़ा सा ध्यान करना है, बिल्कुल करना है। मन शांत रहेगा तो आप एग्जाम में जाके मतलब एकदम काम काम फील कर पाओगे, है ना। और इसके 29 का एग्ज़ाम हो जाए, काफ़ी समय से मतलब जो शुरू में हम अगस्त से रिगार्डिंग वीडियोज डाल, डाल रहे थे तो दरोगा मेंस के लिए डाल रहे थे। अभी आने वाले समय में ईएसआई का भी एग्ज़ाम है तो अभी उसका प्रीलिम्स है, बच्चों ने तैयारी कर लिया होगा, जो मेंस वाले हैं वो तैयारी कर रहे हैं। बिहार एसएससी का भी एग्ज़ाम होने वाला है, उसके बाद एग्ज़ामों की झड़ी लगी हुई है। तो 29 के एग्ज़ाम के बाद हम प्लान करेंगे कि bihar daroga pre में कैसे क्या करना है और बिहार कांस्टेबल के लिए भी कुछ ना कुछ हमारे पास प्लान है, ठीक है। थोड़ा सा ड्यूटी में रहते हैं तो <clears throat> ड्यूटी कर के आने के बाद मन नहीं करता यार। हम लोग, मैं भी तो आप ही लोग के तरह तरह का हूँ। और ख़ास बात यह है कि बीच में कभी वीडियो बनाता हुए रहे तो सर जो हमारे एस एच ओ हैं, थानेदार सर, वो बगल में ही रहते हैं। पहले <laughs> कहते हैं कि पहले तू कुछ सीख ले, खुद ज्ञान ले ले दूसरों को ज्ञान देने से पहले। तो चलिए इसलिए कुछ अपने भी अपन भी सीखते रहते हैं कि ज़रूरी है अभी बहुत कुछ इस लाइन में सीखना होता है। और मतलब एक इंसान हमेशा ही स्टूडेंट रहता है, तो उस हिसाब से हम लोग भी कुछ ना कुछ करते रहते हैं। और जो बाकी ये है कि आगे क्या होगा, 29 के बाद कुछ ना कुछ रणनीति निर्धारित की जाएगी। एक मैं वीडियो सोच रहा था कि यार कट ऑफ पे ले लेके आऊँ, लेकिन जैसे लगता है ना कि वो यदि मैं लेके आऊँगा तो बाकी <clears throat> चैनल की तरह हो जाएगा कि इतना कट ऑफ ऐसे देखिए देखिए। इसलिए बस ये मैं कहना चाहूँगा कि यदि मान लीजिए कि आपका कट ऑफ पैंसठ जाता है, आपकी कोई भी आ, कैटेगरी है आपका पैंसठ जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं यार कि आपको पैंसठ ही करके जाना है, आपको टारगेट रखना है अस्सी। हर मैं कैटेगरी वाले जो मतलब मेरे स्टूडेंट हैं, छात्र हैं, जो छोटे भाई हैं, सुन रहे हैं, तो कहना कहना चाहूँगा आप अपना बेस्ट दीजिए। कोई भी कैटेगरी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आप अस्सी लाने की कोशिश कीजिए, पचहत्तर आएगा, उसके बाद अपना बेस्ट देना है, बासठ तिरसठ। मान लीजिए जिन लड़कियों का ई डब्ल्यू एस में और नॉर्मल सॉरी ए में कट ऑफ कम बनता है तो उनको कम ही थोड़ी लाना होगा, आपको अपना बेस्ट देना है ताकि ये जो मार्क्स हैं बाद में भी रिफ्लेक्ट करेंगे आपके प्रमोशन के लिए, रैंकिंग के लिए, बहुत कुछ ज़रूरी है। तो अभी कटअप के बारे में सोचना नहीं है, अभी भी दो या तीन दिन का टाइम है जिसमें आपको बेस्ट देना है ना। और बाकी एग्जाम के बारे में हम बात करेंगे उनतीस के बाद, है ना।
और एक दो बातें पीडीएफ से रिगार्डिंग, देखिए पीडीएफ से रिगार्डिंग काफ़ी लोग अलग अलग, कोई किन्हीं को पीडीएफ आंसर में चाहिए, किन्हीं को पीडीएफ में टिक किया हुआ चाहिए, तो आ, इन मतलब सबके बातों को तो नहीं सुना जा सकता ना, पीडीएफ एक ही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, तो हमने उस पर काम किया है। उसमें कुछ त्रुटियाँ, एक दो त्रुटियाँ हैं, उसको सुधार लिया गया है। अभी देखिए जैसे वो है बिहार ई एस I के लिए, मेंस के लिए भी तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब जो मेंस दे रहे हैं, यदि अभी तक आपने नहीं लिया तो बिल्कुल भी मत लीजिए, कोई ये नहीं पढ़ता। अभी आपने जो पढ़ा है उसमें विश्वास रखिए। E S I Bihar S S C Bihar pre ए वाले जो लोग हैं एक लेके अपना माइंड सेट बना लें, उनको रटने की जरूरत नहीं यार। देखो रट के आप आदमी कितना आगे जा सकता है, रट के आप बिल्कुल हर चीज़ को नहीं कर सकते, दिमाग में एक फ्रेम बनाना होता है किसी चीज़ के लिए, तो आप उसको लीजिए, सॉल्व कीजिए, अपने आप को चेकआउट कीजिए कि हम कितना कर रहे हैं ना। उसके बाद धीरे धीरे करेंट अफेयर्स, हिस्ट्री और इन सब पे भी बातें होंगी। तो इन सब चीज़ों पर प्रश्न उठाना कि ऐसे आपका पीडीएफ में ए वाला है, ए वाला ऐसे है, ए वाला, तो मैं तो सबके इच्छाओं की पूर्ति तो बिल्कुल <clears throat> नहीं कर सकता ना। बेस्ट देने की कोशिश किया गया है ताकि आपको हेल्प मिले। और bihar daroga वाले जो पढ़ लिए हैं उतना पढ़िए, रिवीजन कीजिए। एक दिन दीजिए हिस्ट्री के लिए, एक दिन साइंस प्लस मैथ रीजनिंग कीजिए, और एक दिन दीजिए ज्योग्राफी और पॉलिटी के लिए। आप अभी भी दो या चार नंबर बढ़ा सकते हैं। स्पीडी, लूसेंट जो भी आपने पढ़ा है उसमें से पढ़िए, और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो एग्जाम में आते हैं रटने वाला उसको रटिए। यही <clears throat> लास्ट मैसेज है। इस पर एक और वीडियो बनाएंगे हम कि कैसे एग्जाम में क्या करना है और एग्जाम में कैसे एग्जाम को हैंडल करना है। बाकी ई एस I आ रहा है, बिहार एस एस सी एग्जाम का तो खैर मौसम ही आ रहा है, तो अभी काफ़ी कुछ हम आपके लिए अवेलेबल कराएंगे धीरे धीरे। कुछ बाध्यताएं हमारी होती हैं लेकिन ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे। तो वो P D F Bihar S I pre वाले बिल्कुल उसको ले लें और एक मतलब एक नज़र डालें कि कैसे कैसे प्रश्नों को ये करना है और प्रश्नों की प्रकृति को समझना है, ई एस I वाले और बिहार एस एस सी वाले। और बाकी जो bihar daroga mains के अभ्यर्थी हैं वो लास्ट समय में जो आपने जो पढ़ा है उसको पढ़िए, उससे इतना भरोसा रखिए कि उसी से आपके सारे के सारे प्रश्न बनेंगे और आप सही करके आओगे, है ना। तो टेंशन नहीं लेना यार, क्यों मतलब परेशान होना है कि डर लग रहा है, हो रहा है, ठीक है डरना है तो उसके लिए तो कुछ ना कुछ अपना <clears throat> व्यवस्था होता ही है, उन सब व्यवस्थाओं में लगे रहिए, लेकिन एग्जाम दीजिए, उसके बाद तो खैर ऐसी ऐसा है। जय हिंद। हाँ, और एक बात मैं बताना भूल गया था कि ग्रुप जो था पिछला वाला हमने उसको डिलीट कर दिया था। ग्रुप बनेगा, एग्जाम हो जाने दीजिए, कॉमन ग्रुप बनाएंगे। और एक हमारा टेलीग्राम ग्रुप चलता है जहाँ पे आपके लिए फ्रेश करंट अफेयर्स के डेली क्वेश्चन और कुछ सौ क्वेश्चन डेली जो विविध होते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, जिससे प्रश्नों के आने की संभावना बनती है। और अभी उस पर हिंदी का भी टेस्ट चल रहा है ना, तो उसका लिंक मैं दे दूंगा, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी और भी सूचनाएं होती हैं जिसका वीडियो नहीं बन पाता है वहाँ पे आपको मिलेगा, आप वहाँ पे डिस्कशन कर सकते हैं। मतलब आप वहाँ पे आपको ज़्यादा समय नहीं देना, आपका टाइमिंग जो रहता है वहाँ पे उस हिसाब से टेस्ट दे सकते हैं, आप अपने आपको चेक कर सकते हैं ना, तो ये भी कर सकते हैं आप। जय हिंद।